तो हेलो फेंट कैसे हैं आप दोस्तों जैसा कि आपको बता होगा कि वन्योंग वाइप 5.0 का रोल आउट हो चुका है और आने वाले टाइम पर बहुत सारे डिवाइज पर आने वाला है दोस्तों उसी को देखते हुए बहुत सारे नए अपडेट्स भी आ रहे हैं समसंग की जो एपस होती है उसके में सब पर नए नए अपडेट्स और नए फीचर को आपको बताने वाला हूँ आगे मोटने से पहले मेरे चैनल को जड़ो सबस्क्राइब कर लेना और अडिविशन बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आपको सबसे पहले मिले तो चलते हैं दोस्त यहां पर आप देखेंगे इस अपडेट में नीचे की तरफ आएंगे तो इस अप्डेट को कब रोल आउट किया गया और वर्जन नमबर है इसका 13.3.01.11 जो कि रोलाट किया गया है नॉमबर 20 को अला 20 नमबर को इसका रोलाट किया गया जिसका साइज है 16.99 यहां पर आप देखेंगे दोस्तो इस update में कुछ नए changes भी किये गए और यहां पर changes logo दिया गए यहां पर changes देखेंगे आप क्या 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 गया है device display in the order they were found when searching for nearby device तो पहले तो पहले तो उसको update कर लेते हैं और अपडेट होने का बताता हूं कि क्या क्या changes किये गए तो उसको आप nearby device को search करेंगे तो यह जो order display का वो थोड़ा ओर change हो गया और आपको अच्छे से order करके दिखाया जाएगा तो कैसे like आप यहां पर अगर नीचे करफ करेंगे तो आपको यहां पर भी quick share का option मिलेगा यहां पर click करेंगे और इसको on कर लेंगे on करने किया अब मैं आपको मिलेगी जो कि पहले नहीं मिलती थी अब उसको अच्छे से कस्टमाइज कर दिया गया है उसके बाद दोस्तों second feature यह more device display per line improved icon color for device found तो यहां पर क्या होगा जब भी कोई device आपको find होगी like अगर आप यहां पर शेयर पर जाएंगे और यहां शेयर करते हैं क्योंक शेयर पर जाने के बाद तो कोई भी divide अगर find होगी तो आपको line पर मिलेगी और जो device आपको find हो जाएगी उसका color highlight हो जाएगा तापकि आपको पता लग जाएगी यह device अभी हां पर currently available है तो दो नए feature तो आपको यह हां पर मिलेंगे उसके बाद यहां पर आप देखेंगे third feature किया गय for when they are device waiting for receive file अगर कोई device receive file के लिए वेट कर रहा है तो आपको notification पर मिल जाएगा अगर आप किसी को share करेंगे और साथ में URL display and uses guide provided when copying a link तो यहां पर जब भी आप URL display और uses guide provide की जाएगी जब भी आप कोई link को copy करेंगी कैसे अगर मैं आगया हम क्यों पर गैलरी पर गैलरी पर यहां पर आने के बाद अगर मैं copy link पर क्लिक करूंगा तो यहां पर एक पूरा सा guide आपको दे दिया जाएगा कि यहां पर prepared हो चुका है नीचे पूरा link आ गया लिंक आने के बाद यह पूरा महां पर शेर हो जाएगा और आपको बता भी दियाएगा पेश्ड़ लिंग इन दोनय आपको बता है उमीद है कि आपको मेरे वीडियो पसंद आई होगी तो खैंक्यो करें हैं जांके नोटि सबसे जरूरी अगर आपबी तक आपने अबने मेरी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज याण चैनल को सबसे बैल आइकन को भी दबा दो चाकि आख इ वीडियोस को देख तो बहुत सारे लोग रहे बाद चैनल सब्सक्राइब नहीं करता है ऐसा मत किया कर वाई चैनल करो सब्सक्राइब कर लिया करो और हो सके तो मुझे फेस्बूक पे भी फोलो जरूर करें और मुझे से अगर पूछना चाहते हैं तो मुझे फेस्बूक पे भी मैसेज कर सकते हैं मैं वहाँ पर आपको फट से रेपलाई दूँगा इसका लिंक आपको निखिड़े इस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो थैंक्यू दोस्तों